चलिए इसको बात करते हैं Cipla कंपनी के बारे में। कल एक बड़ा एक्शन आपको Cipla कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। देखिए, कल क्वार्टर फोर के नतीजे डिक्लेयर होने हैं और नतीजों से पहले आपको स्टॉक्स के अंदर भारी भरकम हलचल देखने को मिलती है। नतीजों के बाद में भी अच्छा खासा मोमेंटम आपको देखने को मिलता है। देखिए, अगर कंपनी की बात करें तो अच्छा खासा मोमेंटम अभी तक देखने को मिल रहा है। लॉन्ग टर्म के व्यू अगर आपके हैं तो रुझान पॉजिटिव रहा होगा और स्टॉक्स के अंदर आपको रिटर्न भी अच्छे खासे दिखाई दे रहे होंगे। अगर एक दिन की बात करें तो स्टॉक्स के अंदर मजबूती दिखाई दे रही है। एक वीक के अंदर लगभग एक परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। एक महीने में ये स्टॉक्स हम लोग को गिरता जरूर नजर आ रहा है, बट अगर ओवरऑल देखें तो तीन महीने में पाँच परसेंट, छः महीने में इक्कीस परसेंट, एयरटेल डेट नौ परसेंट की तेज़ी के साथ में और एक साल में सत्तावन परसेंट के रिटर्न बनते नजर आए हैं। दो साल में लगभग बासठ परसेंट की तेज़ी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। इसी तरीके से तीन साल में छप्पन परसेंट की तेज़ी दिखाई दे रही है, चार साल में अट्ठावन परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है और पाँच साल में सिक्सटी एट परसेंट के रिटर्न बनते हुए नजर आए हैं। इसी तरीके से दस साल में एक सौ पचानवे परसेंट की तेज़ी दिखाई दे रही है। देखिए, जितना लंबा समय हम इस कंपनी के साथ में बिता रहे हैं तो कहीं ना कहीं अच्छे खासे हम लोग के रिटर्न भी बन रहे हैं। देखिए, अगर स्टॉक्स की बात करें तो मजबूती देखने को मिल रही है। लगभग नौ सौ रुपये के आसपास इस समय स्टॉक्स हम लोग को कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से मोमेंटम हम लोग को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। पिछले छः महीने का लगातार तेज़ी का रुझान इस कंपनी के अंदर बना हुआ है। और अगर लॉन्ग टर्म में देखें, यानी कि स्टॉक्स एक साल, पाँच साल और मैक्सिमम चार्ट में हम लोग को किस तरीके से रिएक्ट करता हुआ नजर आ रहा है, तो ओवरऑल आपको ये पॉजिटिव ही देखने को मिल रहा है। पाँच साल में भी देखेंगे तो आपको रुझान पॉजिटिव दिखाई दे रहा है और मैक्सिमम चार्ट भी देखें तो ये स्टॉक्स लगातार जो है ऊपर की तरफ ही हम लोग को मूव करता हुआ नजर आ रहा है। इस साल तो ज़्यादा ही तेज़ी आपको देखने को मिली है, कोविड का टाइम चल रहा है तो खासकर कि जो फार्मा से रिलेटेड कंपनियां हैं उनके अंदर आपको अच्छा खासा रुझान देखने को मिल रहा है। और इससे पहले भी इन कंपनियों के अच्छ-, अच्छे खासे नतीजे हम लोग को दिखाई दिए थे, तो कहीं ना कहीं कल भी हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि क्वार्टर फोर के दौरान हम लोग को एक एक्शन देखने को मिले। बट एक चीज़ को आप कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं कि क्वार्टर फोर जिस दिन हम लोग को नतीजे निक-, डिक्लेयर होते हुए नज़र आते हैं तो उस दिन आपको स्टॉक्स के अंदर भारी भरकम हलचल देखने को मिलती है। स्टॉक्स या तो ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आता है या फिर हम लोग को उसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। अगर अच्छे खासे नतीजे हम लोग को दिखाई देते हैं तो फिर अगले दिन जो है स्टॉक्स हम लोग को ऊपर ओपन होता हुआ नजर आता है। देखिए, अगर बात करें पिछले नतीजों के बारे में तो दिसंबर 2020 में हम लोग को सेल्स दिखाई दी तीन हज़ार सात सौ बत्तीस करोड़ के आसपास। इससे पहले वाले क्वार्टर में अगर देखें तो तीन हज़ार आठ सौ आठ करोड़ के आसपास निकल के है। इससे पहले तीन हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़ के आसपास हम लोग को दिखाई दी, तीन हज़ार एक सौ तैंतीस करोड़ के आसपास दिखाई दी, उससे पहले दो हज़ार नौ सौ छब्बीस करोड़ रुपए के आसपास दिखाई दी। तो कहने का मतलब ये है कि ओवरऑल मोमेंटम हम लोग को ऊपर की तरफ ही बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। सेल्स हम लोग को लगातार जो है ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। अब बात करते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो पिछले क्वार्टर में हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो इसके अंदर भी हम लोग को सितंबर महीने की अपेक्षा गिरावट देखने को मिल रही है। और अगर नेट प्रॉफिट देखें तो ये भी हम लोग को गिरता हुआ नजर आ रहा है। सात सौ छियालीस करोड़ के मुकाबले छः सौ निन्यानवे करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिला था।
अब बात करते हैं दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस के आधार पर कि कंपनी के अंदर किस तरीके का एक्शन हम लोग को दिखाई दे रहा है। तो अगर मार्च 2020 की बात करते हैं तो सेल्स लगभग बारह हज़ार छः सौ उनसठ करोड़ रुपए के आसपास निकल के आई थी, जो कि हम लोग को 2019 में बारह हज़ार तीन सौ चौहत्तर करोड़ के आसपास देखने को मिल रही थी। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी की सेल्स हम लोग को बढ़ती हुई नजर आ रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो इसके अंदर भी हम लोग को तेज़ी देखने को मिली थी, 2502 करोड़ के मुकाबले 2707 करोड़ रुपए के आसपास निकल के आया था। तो तेज़ी का मोमेंटम जारी है। और अगर बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, दो हज़ार चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए के आसपास दिखाई दिया था और उसके बाद में मार्च 2020 में ये हम लोग को बढ़कर दिखाई दे रहा है दो हज़ार नौ सौ चौंसठ करोड़ रुपए के आसपास। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स के अंदर भी हम लोग को बढ़त देखने को मिल रही है और नेट प्रॉफिट के अंदर भी हम लोग को इंक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है। 1800 करोड़ के मुकाबले 2300 करोड़ से भी ऊपर के लेवल हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रहे हैं। तो देखिए अब तक तो हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस का अच्छा खासा डेटा प्राप्त हुआ है, तो एक उम्मीद लगाकर चल सकते हैं कि कल भी आपको रुझान पॉजिटिव देखने को मिले। देखिए लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो मार्च 2021 का डेटा इस समय स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। प्रमोटर्स की होल्डिंग के अंदर हम लोग को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, छत्तीस दशमलव सात तीन परसेंट के आसपास निकल के आ रही है, जो कि पिछले वाले क्वार्टर में हम लोग को दिखाई दे रही थी लगभग छत्तीस दशमलव सात परसेंट के आसपास। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रमोटर्स माल खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों एफ आईज़ की। तो एफ आईज़ की तरफ से भी हम लोग को पॉजिटिव संकेत दिखाई दे रहे हैं। बाईस दशमलव जीरो आठ परसेंट के आसपास आपको होल्डिंग देखने को मिल रही थी दिसंबर 2020 में, और अगर अभी की बात करें तो तेईस दशमलव दो पाँच परसेंट के आसपास ये आपको होल्डिंग बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो होल्डिंग के अंदर लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। जून 2020 से 18% के आसपास आपको इनकी होल्डिंग दिखाई दे रही थी, उसके बाद 20%, 22%, 23% और भी ज़्यादा जो है इसके अंदर हम लोगों को इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है लॉन्ग टर्म में। अब बात करते हैं डी आईज़ की। तो देखिए डी आईज़ की तरफ से लगातार बिकवाली का प्रेशर हावी है, 22% के आसपास थी ठीक एक साल पहले, उसके बाद लगातार जो है इसके अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। इस समय लगभग सत्रह दशमलव एक आठ परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं दोस्तों पब्लिक की होल्डिंग की। तो इनकी होल्डिंग इस समय जो है लगभग बाईस दशमलव आठ चार परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है मार्च 2021 में, जो कि हम लोगों को पिछले क्वार्टर में दिखाई दे रही थी लगभग तेईस दशमलव दो पाँच परसेंट के आसपास। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पर भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है। देखिए बाजार के अंदर जिस तरीके का मोमेंटम आपको दिखाई दे रहा है, स्टॉक्स के अंदर हम लोग को मजबूती देखने को मिली, तो कल उम्मीद लगा सकते हैं कि कल भी आपको अच्छा खासा रुझान जो है इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिले। अब अगर देखें तो किस तरीके की क्वांटिटी इसके अंदर ट्रेड होती हुई नजर आ रही है, लगभग अगर होल्डिंग की बात करें तो 21% से ज़्यादा की क्वांटिटी हम लोग को होल्ड होती हुई नजर आ रही है और दिन के दौरान आपको हलचल इसके अंदर देखने को मिलती रहती है। अब अगर बात करते हैं बावन वीक हाई की, तो लगभग नौ सौ छियासठ रुपये के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि 20 अप्रैल 2021 को बना था। इससे पहले अगर कैलकुलेट देखें बावन वीक लो की, तो लगभग पाँच सौ पैंसठ रुपये के लेवल आपको दिखाई दे रहे हैं, जो कि 15 मई 2020 के आसपास निकल के आ रहा है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है। बहत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट वैल्यू दिखाई दे रहा है, मार्केट कैप दिखाई दे रहा है। अब अगर बात करें कर्ज की, तो कंपनी के ऊपर कर्ज भी है बट लिटिल बिट छः करोड़ के आसपास कर्जा देखने को मिल रहा है।
काफ़ी बड़ा अमाउंट हमें मार्केट कैप के अंदर देखने को मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं मैनेज हो जाएगा। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, आरओसी पॉजिटिव है, आरओई की बात करें तो पॉजिटिव दिखाई दे रही है, सेल्स ग्रोथ पॉजिटिव दिखाई दे रही है, प्रॉफिट के अंदर हम लोग को अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो अच्छी खासी कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है। पिछले एक साल में अच्छी खासी ग्रोथ स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है। वैल्यूएशन चार्ट भी हम लोग को ऊपर की तरफ ही मूव करते हुए नजर आ रहे हैं। अब अगर पीएस की बात करें तो ये कंपनी हम लोग को चौथे नंबर पर दिखाई दे रही है। सबसे पहले नंबर पर सन फार्मा कंपनी आती है, उसके बाद में Divi's lab, doctor Reddy's lab, तो चौथे नंबर पर ये कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है। अब देखिए अगर सेल्स की बात करें तो पिछले एक साल में लगभग दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है। तीन साल में लगभग साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी हमें कंपनी के अंदर बनती हुई नजर आई है और मोमेंटम हमें लॉन्ग टर्म में भी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। ग्राफ आपको ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से प्रॉफिट का भी ग्राफ आपको ऊपर की तरफ ही मूव करता नजर आ रहा है। एक साल में बाईस परसेंट का हमें मोमेंटम देखने को मिल रहा है पॉजिटिव, तीन साल में पॉजिटिव है और पाँच साल में भी मोमेंटम पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी की सिचुएशंस भी हम लोग को पॉजिटिव दिखाई दे रही है एक साल, तीन साल और पाँच साल में। इसी तरीके से आरओसी भी हम लोग को पॉजिटिव दिखाई दे रही है। अब देखिए बात करते हैं ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड देती है या नहीं, तो कल कहीं ना कहीं डिविडेंड के रिगार्डिंग भी हम लोग को कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट देखने को मिल सकती है। तो इससे पहले देखिए तो 2020 के अंदर दो बार कंपनी ने डिविडेंड दिया है, 2019 के अंदर, 2018 के अंदर, 2017 के अंदर लगातार ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड प्रोवाइड कराती हुई चली आ रही है। एक नज़र डाल लेते हैं कि बोनस शेयर्स मिले हैं या नहीं, तो कोई बोनस शेयर्स नहीं मिले हैं। राइट इशू की बात कर लेते हैं तो कोई राइट इशू नहीं आया है। और अगर बात करें स्टॉक स्प्लिट की तो ये स्टॉक अभी तक स्प्लिट भी नहीं हुआ है। दोस्तों अगर आप नए हैं और Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, यानी कि होल्डिंग पे ये किसी भी तरह का ब्रोकरेज चार्ज आपसे नहीं लेती है। आप चाहे एक दिन होल्ड करें चाहे हज़ार दिन होल्ड करें, आपको कंपनी को कोई भी एक्स्ट्रा ब्रोकरेज चार्ज नहीं देना है। तो अगर आप इसके अंदर Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.